Hello friends, welcome in our channel. मैं हूं आपका दोस्त Govind शर्मा। जैसा कि आपको पता है कि हम पढ़ रहे हैं GS with Govind Sharma channel पर। अगर आप इस वीडियो पर पहुंच ही गए हैं तो प्लीज इस वीडियो को पूरा देखें, क्योंकि ये वीडियो पूरी देखने के बाद ही समझ में आएगी। इस वीडियो में मैं आपको मोहम्मद गजनवी के बारे में वो फैक्ट बताऊंगा जो कि आज तक आपने नहीं पढ़े होंगे और आपके पेपर में आते हैं। ये मेरा हिस्ट्री यानी कि इतिहास का संभावित दूसरा वीडियो होगा। अगर आपने इससे पहले वाला वीडियो नहीं देखा है तो प्लीज उस वीडियो को प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं, ताकि ये वाली वीडियो आपको अच्छी समझ में आए। चलते हैं मोहम्मद गजनवी यानी कि भारत पर तुर्कों के आक्रमण के बारे में। भारत पर अरबों का आक्रमण हमने कल की क्लास में देखा था या लास्ट क्लास में देखा था। आज की क्लास में हम भारत की ऊपर तुर्कों का आक्रमण देखेंगे। आपसे पूछ लेगा गजनबी क्या था? गजनबी एक तुर्क था जो गजनी नामक जगह से आया था। उससे पहले की कहानी मैं आपको बता देता हूं। देखो, बात है 932 ईस्वी की। एक व्यक्ति है जिसका नाम है अलप्तगीन। 932 ईस्वी में अलप्तगीन नामक एक व्यक्ति ने गजनी के ऊपर तुर्क साम्राज्य की स्थापना की। पहला पॉइंट, 1932 में अलप्तगीन गजनी में तुर्क साम्राज्य की स्थापना करता है। अब अलप्तगीन के मरने के बाद एक व्यक्ति आता है जिसका नाम है सुबुक्तगीन। सुबुक्तगीन 1977 में भारत पर पहला हमला करता है। ये हमला कहां पर हुआ था? ये हमला हुआ था एक शाही वंश के राजा जिसका नाम था जयपाल के ऊपर। क्वेश्चन आएगा पेपर में, लेकिन ये हमला असफल रहा। राजा जयपाल ने इस हमले को दबा दिया और जो सुबुक्तगीन था उसने हमला तो किया, लेकिन ये पहला असफल आक्रमण कहलाया। क्वेश्चन, निम्न में से किस राजा ने पहली बार भारत पर तुर्क आक्रमण को बढ़ावा दिया था? क्वेश्चन, सुबुक्तगीन उन्नीस सौ सतहत्तर, सॉरी उन्नीस, सॉरी उन्नीस बोल रहा हूं, नौ सौ सतहत्तर हमला किया जयपाल पर, लेकिन ये पहला असफल आक्रमण रहा। उसके बाद मोहम्मद गजनवी, मोहम्मद गजनवी ने भारत पर 17 बार आक्रमण किए हैं और ये एक सफल आक्रमण रहे हैं। तो क्वेश्चन बदल जाएगा। देखो, पहला असफल आक्रमण किसने किया? सुबुक्तगीन ने। सफल आक्रमण पहला किसने किया? मोहम्मद गजनवी ने। मोहम्मद गजनवी के आक्रमण सफल थे सारे के सारे। 17 आक्रमण इसने भारत पर किए अलग-अलग जगह पर, इसलिए इसको तुर्क साम्राज्य का वास्तविक संस्थापक भी कहते हैं। मेरी वीडियो आज मोहम्मद गजनवी को लेकर ही फ्रेम में रहेगी। तो मोहम्मद गजनवी देख लेते हैं बेटा। मोहम्मद गजनवी का जो जन्म हुआ था वो जन्म हुआ था 1 नवंबर 971 ईस्वी के अंदर इसका जन्म हुआ था। अब जन्म से ये यामनी वंश का शासक था। पूछा गया है मोहम्मद गजनवी किस वंश से रिलेटेड थे, तो तुर्क यामनी वंश से रिलेटेड थे। और ये उन नौ सौ अट्ठानवे ईस्वी में क्या बने, राजा बने और ये उन, उन समय इनका ट्वेंटी सेवंथ ईयर के ओल्ड थे। पूछा जा चुका है गजनबी जब शासक बने तो वो कितने साल के थे, ऐसा पूछा जा चुका है, ध्यान रखें। गजनबी ने भारत पर कुल सत्रह आक्रमण किए हैं, याद रखने योग्य बातें हैं। अब गजनबी भारत पर आक्रमण क्यों करता है, तो मैं आपको बता दूँ कि जो भारत है, भारत सोने की चिड़िया कहा जाता था, यहाँ पर अपार धन संपत्ति का एक माहौल उन दिनों था, तो गजनबी को यह बात मालूम थी। गजनबी ने भारत पर आक्रमण किया था, वो लूटपाट के लिए किया था बेटा, याद रखना, लूटपाट करना इसका मुख्य उद्देश्य था। उसके बाद जब ये उपाधि, क्या ये जब राजा बनता है नौ सौ अट्ठानवे ईस्वी में, बगदाद के खलीफाओं ने इसको कुछ उपाधि दी थी, वो उपाधि आपके पेपर में आएँगी। तो जैसे ये राजा बनता है, यामिन उल मिल्ला और यामिन उद दौला की उपाधियाँ इसको बगदाद के खलीफा देते हैं। और ये जैसे ही भारत पर आक्रमण करता है, ये खुद भी सुल्तान की उपाधि धारण करता है। तो सुल्तान की उपाधि धारण करने वाला पहला तुर्क राजा कौन था? तो आंसर आएगा पहला तुर्क राजा जिसने सुल्तान की उपाधि धारण की वो था मोहम्मद गजनबी, जो नौ सौ अट्ठानवे ईस्वी में 27 वर्ष की आयु में गद्दी पर बैठा और बगदाद के खलीफाओं ने इसको यामिन उल मिल्ला और यामिन उद दौला की उपाधियों से भी नवाजा था। उसके बाद इसका पहला आक्रमण वही है, जयपाल ने वहाँ हरा दिया था उसको, तो जयपाल को यहाँ ये हरा देगा एक हजार एक ईस्वी में। जिस जयपाल को सुबुक्तगीन नहीं हरा पाया था उसको हराने का काम मोहम्मद गजनबी कर देगा और जयपाल इसी बात की बेइज्जती मानकर आत्महत्या कर लेता है। उसके बाद उदय भांडपुर एक जगह है पेशावर के पास, उदय भांडपुर, वहाँ का राजा था जयपाल, जो शाही वंश का एक शासक था, जो एक हजार ईस्वी में, एक हजार एक ईस्वी के आसपास मोहम्मद गजनबी के आक्रमणों से तंग होकर आत्महत्या कर लेता है हारने के बाद। उसके बाद अब्दुल फतेह दाऊद को हराया इसने, मुल्तान का एक शासक है अब्दुल फतेह दाऊद, एक हजार पांच ईस्वी में मोहम्मद गजनवी ने उसको हराया। आनंदपाल को एक अटा-, एक हजार आठ ईस्वी में हराया। और इसका सबसे प्रसिद्ध जो अभियान था वो था सोमनाथ गुजरात पर आक्रमण। तो मोहम्मद गजनबी ने सोमनाथ पर जो आक्रमण किया वो 1024 1025 में इसने आक्रमण किया था। वहाँ पर जो आपका, मैं आपको बता दूँ, मोहम्मद गजनबी ने, ऐसे लिखेंगे, मोहम्मद गजनबी ने सोमनाथ के मंदिर पर आक्रमण किया था। कब किया था? तो 1024 1025, 1024 1025 में वहाँ पर इसने आक्रमण किया था। और यहाँ पर सोमनाथ वाली जगह पर सोलंकी वंश का शासक या वंश शासन कर रहा था, जिसमें मूलराज प्रथम व भीमराज राव प्रथम, भीमराज प्रथम और देवराज प्रथम क्या है, यहाँ पर क्या कर रहे थे, शासन कर रहे थे। तो क्वेश्चन आ जाएगा, मोहम्मद गजनबी ने सोमनाथ पर कब आक्रमण किया, डैश उस समय सोमनाथ पर किस वंश का शासन था। तीसरा क्वेश्चन आ जाएगा, राजा कौन से थे। तो आप याद रखना सोमनाथ विजय, सोमनाथ विजय याद रखना 1024 1025 सोलंकी वंश के राजा भीमदेव प्रथम और मूलराज प्रथम के विरुद्ध ये युद्ध हुआ है और मोहम्मद गजनबी इस युद्ध को जीत जाता है। और जीतने के बाद वहां पर जो सोमनाथ का मंदिर है, सोमनाथ के मंदिर के शिवलिंग को तुड़वा कर लेकर जाता है और जामा मस्जिद की सीढ़ियों पर लगाने का काम करता है। इसीलिए मोहम्मद गजनबी को बूता किशन की उपाधि मिलती है या फिर मूर्ति भंजक, मूर्तियों को तोड़ने वाले की उपाधि इसको दी जाती है। याद रखना, ध्यान रखना। मैं आपको बता रहा हूं, सोमनाथ का आक्रमण जो है मोहम्मद गजनबी ने 1024 1025 में किया था। उन दिनों यहां पर सोलंकी वंश का शासक मूलराज प्रथम व देवराज प्रथम शासन कर रहे थे और मोहम्मद गजनबी इन दोनों को हरा देता है और हराने के बाद सोमनाथ मंदिर की शिवलिंग को तोड़ता है और तोड़ने के बाद इसको उपाधि दी जाती है इतिहासकारों के द्वारा मूर्ति भंजक की या फिर बूता किशन की। और उस शिवलिंग के पत्थर को वो लेकर जाता है और जामा मस्जिद की सीढ़ियों पर लगा देता है। इतनी कट्टरवादी सोच के साथ आगे बढ़ता है मोहम्मद गजनबी। लेकिन मोहम्मद गजनबी सोमनाथ के मंदिर से 20 लाख की अपार धन संपत्ति सोना चांदी लूट कर लेकर जाता है और 1027 ईस्वी में इसको जाटों ने लूट लिया रास्ते के अंदर। दे थप्पड़ दे थप्पड़ इसको बहुत लगाए और इसको बहुत तंग कर दिया। और रास्ते में जाते जाते 1030 ईस्वी में अतिसार रोग के कारण इसकी मृत्यु हो जाती है। सोमनाथ के मंदिर का जो ये आक्रमण है, ये मोहम्मद गजनबी का अंतिम आक्रमण रहा है। आगे देखते हैं क्या, तो ये सोमनाथ का आक्रमण हो गया। कुछ कवि गजनबी के काल में हुए हैं, उन कवियों को याद रखना। एक उतबी नामक कवि या लेखक, अल बरूनी, फिरदौसी और बेहकाकी आएगा। फिरदौसी किसके काल में कवि थे? डैश, है ना। बेहकाकी किसके काल में कवि थे? डैश। अलबरूनी किसके साथ भारत आया था? डैश। उतबी किसके काल में इतिहासकार थे? डैश। ऐसे पेपर में आते हैं। तो उतबी लेखक है मोहम्मद गजनबी के और इन्होंने मोहम्मद गजनबी के जो वंश, यामनी वंश पर एक पुस्तक मिली है, किताबे यामनी। तो क्वेश्चन आएगा उतबी किसके काल में इतिहासकार हैं? तो आंसर आएगा इतिहासकार हैं बेटा ये किसके काल में? ये मोहम्मद गजनबी के इतिहासकारों में से एक है और मोहम्मद गजनबी का यामनी वंश था, इसलिए इनकी पुस्तक है किताबे यामनी या फिर तारीख यामनी। आपके पेपर में क्वेश्चन आते हैं। अलबरूनी बेटा अलबरूनी किसके काल में था? मोहम्मद गजनवी के काल में। ये लेखक है, कवि है, ये बेटा ऑलराउंडर है, यानी कि इसको मैथ भी आता है, दर्शन भी आता है, साहित्य भी आता है, हिस्ट्री भी आता है, सब कुछ आता है इस व्यक्ति को। और ये गजनबी इसको अपने साथ भारत लेकर आया था, तो ऑलराउंडर है ये, गजनबी के साथ भारत आया था। और इसने एक किताब लिखी है जिसका नाम है किताबे हिंद या तारीख हिंद। तो तारीख हिंद किस व्यक्ति के द्वारा लिखी गई है? तो आंसर आएगा अलबरूनी। और अलबरूनी गजनबी के साथ भारत आया था, इस बात की चर्चा दिमाग में रखना। अलबरूनी ने ही भारत के जितने भी ग्रंथ हैं, जितने भी ग्रंथ उन समय हुआ करते थे, इनका अनुवाद किया था गजनबी के लिए, ताकि वो लोग जो तुर्क साम्राज्य में रहते हैं वो भी भारतीय ग्रंथों को समझ सकें। तो अलबरूनी का काम अपने आप में बहुत शानदार उन दिनों रहा, तुर्कों के लिए शानदार रहा। फिरदौसी, फिरदौसी भी एक कवि हैं जिन्होंने लिखी है शाहनामा पुस्तक। शाहनामा पुस्तक को युद्धों की पुस्तक कहते हैं, द वॉर बुक कहते हैं, और ये कोरिलेट होती है महाभारत से। जैसे महाभारत को जय संहिता कहते हैं, युद्धों की पुस्तक कहते हैं, वैसे ही अफगानिस्तान में एक पुस्तक है शाहनामा, इसको हम युद्धों की पुस्तक कहते हैं। इसमें गजनबी के युद्धों के बारे में बताया गया है और पुस्तक है ये अफगानिस्तान का महाभारत इस पुस्तक को कहा जाता है। और फिरदौसी को पूरों का हैमर की संज्ञा दी जाती है। उसके बाद एक बहका की है सुबुक्तगीन, इसने किताब लिखी है तारीख ए सुबुक्तगीन। सुबुक्तगीन के ऊपर इसने किताब लिखी है बहकाकी ने, और ये पूर्वी पेप्स कहलाए, इटली के लेखक कहलाए। तो बहकाकी को पूर्वी पेप्स कहा जाता है, जबकि फिरदौसी को पूर्वी या पूरों का हैमर कहा जाता है। अलबरूनी को ऑलराउंडर कहा जाता है और उतबी को गजनबी का इतिहासकार कहा जाता है। आगे देखते हैं क्या है। गजनबी ने सर्वप्रथम मुद्रा कोष बनवाया था, याद रखना। और इसने जो सिक्के चलवाए थे बेटा, तो सिक्कों के एक तरफ, सिक्कों के एक तरफ तो संस्कृत भाषा लिखी होती थी और एक तरफ अरबी भाषा लिखी होती थी। क्वेश्चन पूछेगा किसने ऐसे सिक्के चलवाए जिस पर एक तरफ अरबी भाषा और एक तरफ जो आपकी संस्कृत भाषा लिखी होती थी, तो आंसर आएगा गजनबी ने चलवाए थे। और मैंने बताया था एक हजार सत्ताईस ईस्वी में इसका लास्ट विद्रोह जाटों के खिलाफ हुआ और जाटों ने इसकी संपत्ति लूट ली, जो संपत्ति इसने सोमनाथ मंदिर पर या सोमनाथ मंदिर से जो इसने संपत्ति लूटी थी वो जाटों ने लूट ली 1027 में, और 1030 में अतिसार रोग के कारण इसकी मृत्यु हो जाती है। तो ये हो गया आपका गजनबी। मैंने ये स्लाइड आपको बताई, एक क्वेश्चन रह गया, शायद मैं बताना भूल गया हूं कि जब मोहम्मद गजनवी शासन में आया तो उस समय ये खुरासान का शासक था। खुरासान एक जगह है, वहां का ये शासक था अपने पिता के समय, याद रख लेंगे, ध्यान रख लेंगे।
तो आपके लिए कमेंट है, मोहम्मद गजनवी का अंतिम आक्रमण कौन सा था? एक क्वेश्चन। मोहम्मद गजनवी को यामीन उल मिल्ला और यामीन उद दौला की उपाधि निम्न में से किस जगह के खलीफाओं ने दी थी? दो क्वेश्चन आपको मैंने बता दिए हैं। बहुत बढ़िया तरीके से अगर ये वीडियो किसी ने देखी है तो वो इसका आंसर जरूर दे पाएगा। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत। मिलते हैं किसी अन्य वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।